हेलो, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज मैं बना रही हूँ चुकंदर का हलवा। और ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। जितना खाने में अच्छा लगता है उतने उससे ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पर एक किलो चुकंदर ले लिया है। चुकंदर को मैंने साफ़ पानी से धुल के रख दिया था तो पानी निकल गया है। तो अब इसके बाद मैं सबसे पहले छीलना स्टार्ट कर देती हूँ और यहाँ पर सारे चुकंदर को मैंने छील लिया है। और उसके बाद ये कद्दूकस करके मैं बनाऊँगी। तो सभी चुकंदर को पहले मैं कद्दूकस कर लेती हूँ। तो चुकंदर को हम लोग सलाद के रूप में भी खाते हैं, लेकिन बच्चों को हलवा ज़्यादा पसंद है तो इसलिए मैं हलवा बना लेती हूँ। और ये देखिए, मैंने सारे चुकंदर को कद्दूकस कर लिया है। तो ये देखिए, सभी चुकंदर को मैंने कद्दूकस कर लिया है और इसमें देखिए कितना ज़्यादा जूस है और ये बहुत ज़्यादा जूस इसमें रहता है और ये फ़ायदेमंद बहुत होता है। तो चुकंदर का हलवा मैं बना लेती हूँ इस तरीके से। ये देखिए, सभी चुकंदर को अच्छे से मैंने कद्दूकस कर लिया है और देखिए मेरे हाथ में कितना सा सारा जूस ये रेड कलर का लग गया है। तो चलिए मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ और एक कढ़ाई गर्म हो गई थी तो इसमें दो बड़े चम्मच घी डाल दिया है। घी गर्म हो गया है तो इसमें अब मैं सभी चुकंदर को इसमें ऐड कर देती हूँ और इसको अच्छे से घी के साथ मिक्स कर देती हूँ ताकि सभी चुकंदर में अच्छे से ये मिक्स हो जाएगी। और ये देखिए मैं सभी को और अच्छे से मैं चला देती हूँ। उसके बाद इसको एक कटोरे से मैं ढक देती हूँ पाँच मिनट के लिए और इसको पाँच मिनट के बाद देखती हूँ कि ये देखिए चुकंदर का ये कलर चेंज हो गया है। और आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छे से दिख रहा है और ये सॉफ्ट भी हो गया है। तो इसमें मैं 200 ग्राम के करीब मैं चीनी ऐड कर देती हूँ। और ये बहुत ज़्यादा मीठा नहीं करना है क्योंकि चुकंदर भी मीठे होते हैं तो इसलिए चीनी थोड़ा कम डाली है। तो इस तरीके से आप लोग भी बना के खाइए चुकंदर का हलवा। और जिसको चुकंदर नहीं पसंद है तो हलवा बना के खाइए, हलवा पसंद आएगा ज़रूर। तो ये देखिए, और अगर आप लोगों को मीठा ज़्यादा पसंद है तो चीनी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से चला दिया है और दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करती हूँ, क्योंकि मिल्क पाउडर से इसमें मावे का टेस्ट आएगा। तो ये देखिए, मैंने दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड कर देती हूँ, क्योंकि इसमें जो छोटी छोटी गुठलियाँ होती हैं उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए, मैं बहुत ज़्यादा इसको नहीं चलाऊँगी, क्योंकि नहीं तो गुठलियाँ नहीं रहेंगी, गल जाएँगी। और इसको दस मिनट के लिए इसको पका लेती हूँ, क्योंकि बिल्कुल लो फ्लेम में पकाना है। तो ये देखिए, इसको मैंने थोड़ा ढक दिया है और पाँच मिनट के बाद इसको देख लेती हूँ कि ये कितना पका है। तो ये देखिए, अभी इसमें जूस है अंदर, तो इसको मैं चला देती हूँ। थोड़ा सा और थोड़ी देर के लिए और ढक देती हूँ ताकि अच्छे से पक जाए। तो इस तरह से आप भी बना के खाइए और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है चुकंदर का हलवा। और ये देखिए, इसमें ना मावे की ज़रूरत है ना दूध की, बस दो चीज़ों से बहुत आसानी से बन जाता है।
और अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो फिर ऐसे भी बना सकते हैं ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। मैंने ऐसे कई बार बनाया है और बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए मैंने इसमें कद्दूकस की हुई गरी और किशमिश इसमें ऐड कर देती हूँ और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आपके पास अगर जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो डाल सकते हैं। मेरे पास यही थे तो मैंने यही डाले हैं। और ये देखिए ये कितने अच्छे से हलवा बन के तैयार हो गया है। तो इसको मैं अभी थोड़ी देर के लिए खुला पका लेती हूँ। तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ी सी गरी और डाल दी है और इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए मैं इसको चुकंदर के हलवे को मैं अच्छे से भून लेती हूँ ताकि जो इसमें जूस है वो सारा जूस अच्छे से जल जाए और नहीं तो ये जूस अगर रहेगा तो फिर उतना अच्छा नहीं लगेगा, टेस्टी नहीं लगेगा। अगर जूस निकल जाएगा, पूरा जूस जल जाएगा तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस, इसका। तो ये देखिए मैंने निकाल लिया एक बाउल में। तो ये देखिए इस तरह आप भी बना के खाइए और बताइए कि ये चुकंदर का हलवा कैसा बना है। और अगर अच्छा बना है तो मेरे वीडियो को लाइक करें और अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ कि ये हलवा कैसा बना है और शेयर करिए। और ये देखिए हलवा बहुत अच्छा बनता है, इस तरह से बनाइए और खाइए। और और लास्ट तक पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।